दोस्तों आज के हमारे इस video का टॉपिक है कि transformer का जो न्यूट्रल पॉइंट होता है उस पर हम earthing क्यों कनेक्ट कराते हैं। तो दोस्तों ये video काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है आपके लिए, क्योंकि दोस्तों ये क्वेश्चन जो है हमसे इंटरव्यू में भी काफ़ी पूछा जा सकता है, फिर हमारे जो जनरल नॉलेज के हिसाब से भी हमसे कई बार पूछ लेते हैं। तो दोस्तों काफ़ी सिंपल है, सिर्फ एक लाइन का इसका आंसर होता है, पर दोस्तों इसको कॉम्प्लिकेट कर दिया जाता है। तो मैं आपको थोड़ा सा समझा दूंगा जिससे आपको अच्छे से कभी आप भूलोगे भी नहीं इसको। तो दोस्तों देखो, सबसे पहली चीज़ मैं आपको ये बता दूँ कि transformer में जो न्यूट्रल बनता है ना, जो transformer में आप बोलते हो ना कि ए, हम तीनों वाइंडिंग को आपस में शॉर्ट कर दे और हमारा न्यूट्रल बनता है, तो दोस्तों आपको इसको अच्छे से समझने के लिए आपको मैं एक अच्छा सा उदाहरण दे दूं कि आपने कभी भी किसी मोटर का कनेक्शन किया होगा, या हम कभी भी थ्री फेज की जो मोटर होती है उसके अंदर ऐसे छः पॉइंट होते हैं ना, तो छः पॉइंट होते हैं, तो हम क्या करते हैं उसके अंदर दो टाइप के कनेक्शन करते हैं, या तो हम उसको स्टार में कनेक्ट कराते हैं या फिर हम उसको कनेक्ट कराते हैं डेल्टा के अंदर, ठीक है, दो कनेक्शन करते हैं। तो दोस्तों स्टार कनेक्शन के अंदर हम क्या करते हैं, यहाँ से इन तीनों को शॉर्ट कर देते हैं और इधर हम इन तीनों पे आर वाई बी और तीन फेज देते हैं ना। तो दोस्तों ये जो कनेक्शन होता है ये होता है हमारा स्टार कनेक्शन। इसी दोस्तों हमारे transformer में, इसी तरह दोस्तों हमारे transformer के अंदर भी स्टार कनेक्शन किया जाता है। वो कैसे किया जाता है आप थोड़ा समझ लीजिए। जैसे हमारे जो आ, जो हमारे क्या transformer के अंदर आपको पता है इनकमिंग में भी इलेक्ट्रिकल सप्लाई होती है और आउटगोइंग में भी इलेक्ट्रिकल सप्लाई आती है। तो जो इनकमिंग में सप्लाई आती है वो तो कुछ इस तरीके से कनेक्ट होती है, वो तो कुछ इस तरीके से कनेक्ट होती है, ठीक है, ये बोलते हैं दोस्तों इसको डेल्टा कनेक्शन। पर दोस्तों जो इसका जो आउटगोइंग होता है वो आउटगोइंग कुछ इस तरीके से कनेक्ट करते हैं। जो तीन वायर ना, ये एक, ये दो और ये तीन, ये कुछ अंदर किस तरीके से कनेक्ट होते हैं, ये अंदर कुछ इस तरीके से कनेक्ट होते हैं दोस्तों। ये देखिए ये कुछ इस तरीके से कनेक्ट होते हैं। तो अब ये क्या है, देखिए ये एक पॉइंट ऐसे जुड़ गया, एक पॉइंट तो ये हो गया, दूसरा पॉइंट ये हो गया और तीसरा पॉइंट ये हो गया, ठीक है, ये अंदर वाइंडिंग है। जिस तरह दोस्तों हमने मोटर के अंदर हर फेज की एक वाइंडिंग को दूसरी वाइंडिंग में शॉर्ट कर दिया था, इसी तरह दोस्तों यहाँ पे भी कर दिया जाता है। जैसे ये आर है, ये वाई है और ये बी है ना, ये तीनों है, तो इनके जो दूसरा पॉइंट है, इनका जो दूसरा सिरा है उसको यहाँ पे शॉर्ट कर दिया तीनों को। तो दोस्तों ये जो शॉर्ट होता है ये शॉर्ट सर्किट नहीं होता है, क्योंकि जो शॉर्ट किया जाता है, जो ये शॉर्ट किया जाता है ये काफ़ी वाइंडिंग के अंदर काफ़ी रेजिस्टेंस के बाद में शॉर्ट करा जाता है, तो इसलिए शॉर्ट सर्किट नहीं होता है। तो दोस्तों अब आप ये समझ चुके हैं कि आखिर स्टार कनेक्शन कैसे होता है, स्टार कनेक्शन क्या होता है। तो दोस्तों जो ये स्टार कनेक्शन होता है, ये स्टार कनेक्शन जो होता है इसके यहाँ पे जो ये बीच का जो पॉइंट होता है यही होता है दोस्तों इसका न्यूट्रल पॉइंट, ठीक है, यही होता है हमारा न्यूट्रल पॉइंट। तो दोस्तों ये जो कनेक्शन है जो हम मोटर के अंदर कर रहे हैं, तो ये मोटर के अंदर भी जो स्टार कनेक्शन है ना, यही हमारा न्यूट्रल पॉइंट भी होता है, यही हमारा न्यूट्रल पॉइंट है। अब आप ये बोलेंगे कि क्या हम इस न्यूट्रल पॉइंट को यूज में ले सकते हैं, तो दोस्तों बिल्कुल, ये जो न्यूट्रल पॉइंट है ये एक तरह का आपका जीरो पोटेंशियल होता है, ठीक है। जीरो पोटेंशियल मतलब इसके जो वोल्टेज होते हैं वो जीरो वोल्टेज होता है। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे जैसे कभी आपने किसी मोटर का स्टार कनेक्शन किया और यहाँ पे आप पत्ती लगा के अगर यहाँ पे चेक भी करोगे ना, तो आप टेस्ट लगा के चेक करते हो यहाँ पे कोई भी वोल्टेज नहीं दिखाएगा। अगर आप हाथ लगाते हो तो भी आपको कभी करंट नहीं आएगा, क्योंकि ये क्या है तो न्यूट्रल, क्योंकि ये है स्टार पॉइंट, तो स्टार पॉइंट से हमको न्यूट्रल मिल गया। तो दोस्तों अब इस न्यूट्रल को अर्थ क्यों कर रहा है, इस न्यूट्रल को हम अर्थ क्यों कर रहे हैं, तो दोस्तों इसको अर्थ करने का सिर्फ एक रीजन होता है। क्या रीजन होता है दोस्तों, एक चीज समझ लीजिए, क्योंकि हमारे जो लोड होते हैं, हमारा जो भी लोड होता है वो लोड दो भागों में विभाजित किया जाता है। एक लोड हो जाता है हमारा बैलेंसिंग लोड, ठीक है, थोड़ा समझ लीजिए दोस्तों, काफ़ी आपके लिए कभी जिंदगी में आप नहीं भूलेंगे। और एक हो जाता है दोस्तों हमारा अनबैलेंसिंग लोड।
अनबैलेंसिंग लोड। अब दोस्तों बैलेंसिंग और अनबैलेंसिंग लोड क्या है? तो दोस्तों देखो बैलेंसिंग लोड और अनबैलेंसिंग लोड, सबसे पहली चीज़ ये समझ लीजिए, जो बैलेंसिंग लोड होता है ना, ये बैलेंसिंग लोड अधिकतर हमारा थ्री फेज सिस्टम के अंदर होता है। थ्री फेज सिस्टम यानी थ्री फेज सिस्टम का मतलब जैसे हमारी कोई मोटर हो गई है ना, वो सारा का सारा जो भी लोड है हमारे पास, जो भी हमारे इक्विपमेंट है, वो सारे अगर थ्री फेज के हैं तो हमारा जो लोड रहेगा वो अधिकतर बैलेंसिंग ही रहेगा। पर अनबैलेंसिंग लोड की कंडीशन कब आती है? वो तब आती है जब हमने क्या कर रखा है, जैसे आर वेज, जैसे हमने क्या बहुत सारी मशीनें लगा रखी है और वो सारी की सारी मशीनें जो है सिंगल फेज की है, तो सिंगल फेज होने के कारण उस समय हमारा क्या अनबैलेंसिंग लोड हो जाता है। कैसे हो जाता है दोस्तों? तो जैसे हमारे पास एक आर सप्लाई है, एक वाई सप्लाई और एक बी सप्लाई है, और साथ साथ हमको एक न्यूट्रल मिल गया जो कि इसके स्टार पॉइंट से मिल गया। तो दोस्तों अब हम क्या करते हैं, किसी इसे एक उपकरण को आर फेज से जोड़ देते हैं, किसी एक उपकरण को बी फेज से, किसी एक उपकरण को वाई फेज से। तो दोस्तों जब हम इसको ऐसे जोड़ते हैं अलग अलग फेज से, तो क्या होता है दोस्तों, कोई उपकरण हमारा ज़्यादा करंट ले लेता है। तो जैसे मान लेते हैं कि आर फेज में हमने जो उपकरण जोड़ा वो करंट ले रहा है हमारा दस एम्पियर, और वाई फेज पे हमने जो उपकरण जोड़ा वो ले रहा है हमारा बीस एम्पियर, और बी फेज पे हमने जो जोड़ा वो ले रहा है पच्चीस एम्पियर। तो दोस्तों ये जो करंट है ये करंट वेरी वेरी कर रहा है ना, करंट ये हमेशा वेरी कर रहा है, यानी ऊपर नीचे अनबैलेंस हो गया, एक पे ज़्यादा एक पे कम है, तो ये अनबैलेंसिंग लोड हो गया। तो दोस्तों आपने कभी भी चेक किया होगा, जैसे हमारा कोई उपकरण है, ठीक है, ये सिंगल फेज का हमारा उपकरण है, तो इसके अंदर जैसे हमने फेज के अंदर सप्लाई दी और न्यूट्रल से वापस जो सप्लाई निकल रही है, तो अगर हम इस पर करंट चेक करेंगे तो जैसे हमारा लोड दस एम्पियर करंट ले रहा है तो यहाँ पे भी दस एम्पियर दिखाएगा और यहाँ पे भी दस एम्पियर दिखाएगा, अगर हम इसको क्लैम्प मीटर से चेक करते हैं। इसी तरह दोस्तों ये जो बीस एम्पियर है, ये बीस एम्पियर के भी केस में अगर ये बीस एम्पियर हमारा लोड करंट ले रहा है तो यहाँ पे बीस एम्पियर दिखाएगा और यहाँ पे बीस एम्पियर। इसी तरह दोस्तों ये भी काम करेगा, पच्चीस पच्चीस दोनों में दिखाएगा। पर दोस्तों हमारा जो न्यूट्रल पॉइंट होता है, आप अगर कभी transformer यहाँ पे न्यूट्रल पॉइंट पे जाके अगर करंट चेक करोगे तो वहाँ पे करंट हमेशा जीरो दिखाना चाहिए, वहाँ पे जो करंट दिखाना चाहिए वो जीरो एम्पियर दिखाना चाहिए। तो दोस्तों ये जीरो एम्पियर कैसे दिखाएगा, यहाँ पे तो हमारा करंट इतना ज़्यादा हो रहा है, वो दोस्तों क्या होएगा दोस्तों, यहाँ पे जो न्यूट्रल होता है, न्यूट्रल करंट कैसे लेता है, इसकी एक कैलकुलेशन होती है। वो न्यूट्रल करंट की कैलकुलेशन अगर आपको सीखनी है तो आप मुझे कमेंट से कमेंट करके बताइएगा, मैं इसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा कि आखिर न्यूट्रल कितना करंट ले रहा है, उसको कैसे कैलकुलेट करें। तो दोस्तों क्या होता है, जब हमारा ये जो लोड अनबैलेंसिंग हो जाता है, किसी पे दस एम्पियर, किसी पे बीस एम्पियर, किसी पे पच्चीस एम्पियर, तो जब ये अनबैलेंसिंग लोड होता है ना, तो अनबैलेंसिंग लोड के अंदर ये आपके न्यूट्रल की जब कैलकुलेशन होगी, न्यूट्रल करंट की कैलकुलेशन होगी, तो वो आपको पता भी चलेगा कि अगर हमारा अनबैलेंसिंग लोड है तो हमारा जो न्यूट्रल है उस न्यूट्रल में भी पाँच एम्पियर करंट शो होएगा। तो यहाँ पे कभी भी आपका जो क्लैम्प मीटर से अगर करंट शो होएगा ना तो बिल्कुल गलत है। वो गलत इसलिए क्योंकि अगर यहाँ पे करंट शो होएगा तो ये जो हमारी जो तीनों वाइंड, इन तीनों वाइंडिंग पे जो हमारे जो वोल्टेज आएंगे वो भी अनबैलेंस होंगे और इसमें कोई भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो दोस्तों ये जो हमारा अनबैलेंसिंग लोड होता है या फिर जो हमारा जो न्यूट्रल होता है, इस न्यूट्रल में बिल्कुल भी करंट ना फ्लो, इसके लिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, इसको earthing करते हैं। तो दोस्तों सिंपल सी बात है, अगर आपको कोई इंटरव्यू में पूछे तो आप इंटरव्यू में उनको क्या बोल सकते हो, तो दोस्तों इंटरव्यू में आपको सिर्फ एक लाइन में आंसर देना है, keep neutral at zero potential. Keep neutral at zero potential का मतलब हम यहाँ पे जो प्रेशर है, हमारा जो वोल्टेज का प्रेशर है, हमारे न्यूट्रल पे जीरो रखना चाहते हैं। चाहे कहीं पे भी हमारा जो लोड है वो लोड अगर इस पे ज़्यादा हो गया, इस पे कम हो गया, तो अनबैलेंसिंग लोड में भी हमारा जो न्यूट्रल है इसका जो पोटेंशियल है वो जीरो ही हमेशा बरकरार है। क्योंकि दोस्तों हमको पता है जो earthing होती है वो earthing हमारे ग्राउंड से जुड़ी होती है और ग्राउंड में हम जितना चाहे उतना चार्ज भेज सकते हैं। तो दोस्तों इसी वजह से हम क्या करते हैं, इस ग्राउंड से हमारे न्यूट्रल को जोड़ देते हैं ताकि हमारा जितना भी अनबैलेंसिंग लोड है, अनबैलेंसिंग किसी भी फॉल्ट होता है तो उसके कारण हमारा जो पोटेंशियल है, जो हमारा जो न्यूट्रल का पोटेंशियल है वो जीरो ही बना रहा है। तो यहाँ पे हमेशा जीरो पोटेंशियल बनाए रखने के लिए हम transformer में न्यूट्रल को अर्थ देते हैं। और दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये जो transformer में हम जो न्यूट्रल को अर्थ देते हैं ये earthing नहीं कहलाती है, ये कहलाती है दोस्तों हमारे grounding. यानी मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी video बना रखा है कि grounding और earthing में क्या फर्क होता है। अगर आपको वो video देखना है तो मैं इसी video के एंड स्क्रीन में सजेशन में डाल दूंगा, आप वहां से वो video देख सकते हैं। दोस्तों इस video खत्म करने से पहले आपको एक बहुत महत्वपूर्ण सूचना देना चाहता हूँ कि हमने एक वेबसाइट स्टार्ट करी जिसका नाम है W W W dot engineering Dost dot com. दोस्तों इस वेबसाइट पे आपको काफ़ी अच्छे हिंदी में इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल से जुड़े आर्टिकल मिलेंगे और सारे के सारे आर्टिकल बिल्कुल आसान भाषा में होंगे। यहाँ पे इतने आसान शब्दों में आपको आर्टिकल मिलेंगे कि यहाँ पे कोई आठवीं या दसवीं क्लास के लड़के भी जाके इसको पढ़ते हैं तो वो भी अच्छे से इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल को समझ जाएंगे। तो दोस्तों एक बार आप हमारी वेबसाइट को जरूर जुड़िए, इसका लिंक आपको इसी video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों आपको यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताना। अगर आपको कोई भी सवाल इस video के प्रति अभी इलेक्ट्रिकल से जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Electrical video अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।